नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज ख़बर कार्यक्रम। इन दिनों दो चार शब्द आपके और हमारे कानों पे रोज पड़ रहे हैं। इनमें सबसे बड़ा शब्द है परिवर्तन, आत्मनिर्भर भारत, देशभक्ति, पढ़े लिखे आतंकवादी और भी न जाने क्या क्या। इन शब्दों को कैसे हम और आप देखते हैं, इसी पर सारा का सारा दारोमदार टिका हुआ है। कहने की जरूरत नहीं कि ये सारे शब्द प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रिय शब्दों में से एक हैं और शायद इस परिवर्तन को बंगाल ही नहीं पूरा देश देख रहा है। पूरे देश में पेट्रोल और डीजल को लेकर जो हाहाकार मचा हुआ है, इसके साथ-साथ प्याज हो, बाकी जरूरी चीजें, वे सब आसमान छू रही हैं और निश्चित तौर पर यह बहुत बड़ा परिवर्तन है जो बंगाल ही नहीं पूरा देश झेल रहा है, भुगत रहा है। और इसके साथ-साथ एक दो चीजें और जिन पर हम बहुत लंबी चौड़ी चर्चा तो नहीं करेंगे, लेकिन इनका जिक्र किए बिना आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है। दिशा रवि, जी हाँ, वही 21 साल की क्लाइमेट चेंज की एक्टिविस्ट दिशा रवि को आखिरकार दिल्ली में जमानत मिल गई और जमानत देते समय अदालत ने, जज ने जो कहा वह शायद सरकारों को सुनना बहुत जरूरी है। उन्होंने कहा कि इस 21 साल की लड़की का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, कुछ भी उसने अभी तक नहीं किया और ना ही पुलिस अभी तक कोई भी सबूत उसके खिलाफ पेश कर पाई है और ऐसे में उसे जमानत दी जानी बेहद जरूरी है। हम आपको बता दें कि दिशा रवि को किसानों के पक्ष में जो पूरा का आंदोलन चल रहा है उसमें एक टूल किट बनाने, उसमें संशोधन करने के आरोप में दिल्ली स्पेशल पुलिस ने दिल्ली से बेंगलोर जाकर गिरफ्तार किया था और उस समय ऐसा बताया जा रहा था कि जैसे ये टूल किट पता नहीं कितनी बड़ा एक साजिश का हिस्सा है जिससे पूरी की पूरी सत्ता हिल रही थी। हालांकि मामला अभी चल रहा है। साथ ही उधर वो क्रांतिकारी कवि वरवरा राव को भी जमानत दी गई और जमानत देते समय वहां पर भी मुंबई हाई कोर्ट ने सीधे-सीधे कहा कि इस वरिष्ठ कवि की जो हालत है, जो स्वास्थ्य का अधिकार है, वह जीवन के अधिकार का अभिन्न हिस्सा है। ऐसा लगता है कम से कम इन दो घटनाओं से कि तमाम लोग जो आंदोलनकारी हैं, जो जेल के अंदर बंद हैं और लंबे समय से जमानत के लिए कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए एक आशा की किरण दिखाई दे रही है। पेट्रोल डीजल के बढ़ती हुई कीमतें हों, प्याज हो, रसोई गैस हो, तमाम जरूरी चीजें, इन सब के लिए दोषी निश्चित तौर पर 2014 से लेकर अब तक सत्ता में आसीन मोदी सरकार नहीं, पुरानी सरकारें और पिछली सरकारें हैं। और वहीं देशवासियों से यह अपील की जा रही है कि वे क्या इतना भी अपने देश के लिए नहीं कर सकते। तमाम तरह के विज्ञापन, प्रचार व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से लेके तमाम जगहों पर प्रसारित किए जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि पेट्रोल और डीजल या तमाम चीजों के जो दाम बढ़ रहे हैं इस पे हाहाकार करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये राष्ट्रभक्ति का मामला है। राष्ट्रभक्ति की बयार जो चल रही है इस पर चर्चा करना जरूरी है, लेकिन साथ ही सबसे जरूरी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भाषण बहुत ध्यान से सुनना। उन्होंने आईआईटी खड़गपुर से लेकर तमाम जगहों पे बहुत जबरदस्त अपील की है। उन्होंने युवा पीढ़ी से, शिक्षित पीढ़ी से अपील की है कि वह ज्यादा पढ़ के देश का नाम रोशन करें। वैज्ञानिक सोच की बात प्रधानमंत्री कर रहे हैं और ऐसे में सबको याद आ रही थी रामदेव बाबा की घुट्टी। पतंजलि के रामदेव ने तो कमाल ही कर दिया और इससे बड़ा कमाल किया मोदी सरकार के दो बड़े मंत्रियों ने, देश के स्वास्थ्य मंत्री ने और ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने, हर्षवर्धन और नितिन गडकरी। ये तीनों लोग मिलकर देश की राजधानी दिल्ली में एक साथ ऐलान करते हैं कि पतंजलि ने जो कोरोनिल दवा बनाई है वह लाजवाब, अचूक इलाज है कोरोना का। रामदेव तमाम मीडिया घरानों पर, तमाम टीवी चैनलों पर जा जाकर यह तक दावा करते हैं कि इसे विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मुहर लगा दी है, सर्टिफिकेट मिल गया है और वह एक सौ अट्ठावन देशों में इसका आयात करने को तैयार हैं, इसे भेजने को तैयार हैं। अब देखिए क्या मजेदार बात है, देश को इतनी शर्मिंदगी शायद ही कभी महसूस हुई हो और बेचारे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को भी सामने आना पड़ा और बोलना पड़ा कि स्वास्थ्य मंत्री जी आप क्या कर रहे हैं, अगर कोरोनिल ही इलाज है तो पैंतीस हजार करोड़ रुपए और उससे भी ज्यादा कोरोना वैक्सीन पे आप क्यों खर्च कर रहे हैं, सबको कोरोनिल ही दे दीजिए, इलाज हो जाएगा, दुनिया भर में आपका नाम हो जाएगा। फिर विश्व स्वास्थ्य संगठन सामने आया और उसने खुलकर दो टूक शब्दों में कहा कि किसी भी तरह का प्रमाण कोरोनिल या किसी भी आयुर्वेदिक दवा को WHO ने नहीं जारी किया है। लेकिन आप और हम तो जानते हैं मीडिया के तमाम घरानों में खबरें जो हम तक आप तक पहुंचती हैं, इनका प्रमुख प्रचारक पतंजलि है और शायद इसीलिए बहुत बड़ा बवाल इस खबर पे नहीं बना। इतना बड़ा फ्रॉड देश की राजधानी में हुआ, दो दो मंत्री शामिल रहे, 19 फरवरी की एक घटना है और तब से लेकर आज तक किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। हम जानते हैं कि जरा जरा से ट्वीट करने पर लोगों के खिलाफ एफआईआर हो जा रहे हैं, फेक न्यूज कहकर लोगों के ऊपर एफआईआर हो रहे हैं, लोग गिरफ्तार हैं, उनके मामले चल रहे हैं। लेकिन यहां देखिए कमाल कि कोरोनिल को कोरोना जैसी महामारी का अचूक इलाज बताने वाले रामदेव और उनके संगी साथी हर्षवर्धन और नितिन गडकरी, इन सबके खिलाफ कार्रवाई तो दूर, एक बयान तक नहीं आया कि यह गलत और भ्रामक है और इस तरह का कोई भी खोज अभी तक नहीं हुई है। और शायद जिन लोगों ने प्रधानमंत्री का भाषण आज सुना हो, उन्हें लग रहा होगा कि वे परोक्ष रूप से मुहर लगा रहे थे पतंजलि के शायद इसी कोरोनिल पर। ध्यान से देखिए आज उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि भारत में जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है वह दुनिया में नाम रोशन कर रही हैं। बिल्कुल सही, वाह मोदी जी वाह, बिल्कुल सही फरमाया आपने। पतंजलि ने तो दुनिया भर में हमारा नाम रोशन किया है। हर एक व्यक्ति, हर एक देश हंस रहा है कि यह कैसा अजूबा देश है, कैसा बनाना रिपब्लिक है, जहां पर एक बाबा मंत्रियों के साथ आकर यह ऐलान करता है बिना किसी प्रमाण के कि कोरोना का इलाज उसने खोज लिया है। और सिर्फ खोजा ही नहीं है, वह एक सौ अट्ठावन देशों में इस दवा को भेजने के लिए भी तैयार है। ये जो एक अजीबो-गरीब स्थिति हो गई है, जहां पर प्रधानमंत्री तमाम शिक्षित लोगों को दूसरे ढंग का भाषण दे रहे हैं, उद्घाटन कर रहे हैं, ये सारी खबरें तो हमारे सामने आ रही हैं, लेकिन ये जो इतना बड़ा फ्रॉड एक देश की जनता को अंधेरे में ढकेलने की कोशिश हो रही है, विज्ञान को ताक पे रख के बड़ा मुनाफे का खेल खेला जा रहा है, इस पर चर्चा बहुत कम हो रही है और शायद यह बेहद गंभीर मसला है। इस पूरे प्रकरण पर हमने बात की वैज्ञानिक गौहर रजा से। आइए सुनते हैं गौहर कैसे देखते हैं इसको, क्योंकि आईएमए भी खुलकर सामने आ गया है और वह जवाब तलब सरकार को कर रहा है।
NewsClick में आपका स्वागत है गौहर, आप वैज्ञानिक हैं। जो अभी पूरा का पूरा प्रकरण चल रहा है पतंजलि वाला, वो कैसे देखते हैं? दोनों मंत्री साथ में थे, उसके बाद किसी ने कुछ नहीं कहा, कोई माफ़ी नहीं मांगी गई।
मैं ये समझता हूँ कि साइंस में टेस्ट करना, चीज़ों को कंक्लूजन्स पर पहुंचना, डेटा इकट्ठा करना, इनके बिना अगर कुछ किया जा रहा है और वो साइंस के नाम से, टेक्नोलॉजी के नाम से लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, वो एक जुर्म है। देश के लिए साइंस के ख़िलाफ़ जुर्म है, वो आम जनता के ख़िलाफ़ जुर्म है। और ये जो होड़ लगी हुई है कि जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा जब लोग ख़तरे में हों तो पैसा इकट्ठा कर लिया जाए, उनको बेवकूफ़ बना करके, और उसमें फिर अगर सरकार शामिल हो जाए, उसमें मिनिस्टर्स शामिल हो जाएं, तो ये देश के लिए अंधकार से बड़ा, इससे बड़ा अंधकार कोई नहीं हो सकता। चीन में ऐसी चीज़ों के ऊपर उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया। जो साइंटिफिक कम्युनिटी अप्रूव नहीं करती उनमें से कोई चीज़ जनता तक पहुंचाई नहीं जा सकती, चाहे वो बात ही क्यों ना हो, चाहे वो अनसाइंटिफिक बात क्यों ना हो, अब नहीं कर सकते। मिशन को क्या बताने जा रहे हैं? एक आदमी उठता है उसकी एक पूरी की पूरी लंबी चौड़ी वो बन जाती है, किसी तरह से फैक्ट्री बन जाती है, और वो ये अनसाइंटिफिक चीज़ें बातें कहने के लिए खुलेआम छूट मिली हुई है उसको, और उसके साथ मिनिस्टर्स बैठते हैं। क्या हो रहा है देश को, कहाँ ले जा रहे हैं हम देश को? साइंटिफिक कम्युनिटी बहुत चिंतित है और मुझे लगता है कि चिंतित होना चाहिए और आवाज़ उठानी चाहिए। अगर हम आवाज़ नहीं उठाएंगे तो कल साइंस इस देश में जितनी कुछ बनाई है, जो साख दुनिया भर में बनी है, वो सब की सब मिट्टी में मिल जाएगी।
हो सकता है कि आपके और हमारे बच्चों को थोड़ी सी राहत मिली हो, क्योंकि 25 फरवरी को गाय प्रेम को लेकर जो राष्ट्रीय स्तर पर प्रतियोगिता परीक्षा होनी थी वह कैंसिल हो गई है। कामधेनु गौ विज्ञान प्रचार प्रसार परीक्षा प्रतियोगिता अचानक ही सरकार ने रद्द कर दी। इसकी वजह बताई जा रही है कि 21 फरवरी 2019 को जो राष्ट्रीय कामधेनु आयोग बनाया गया था उसके चेयरमैन वल्लभ भाई ने अचानक ही इस्तीफा दे दिया और उसके बाद यह 25 फरवरी को जो राष्ट्रीय स्तर पर प्रतियोगिता होनी थी, जिसके बारे में थोड़ा बहुत छन छन के हमारे सामने आ रहा था, जिसको लेकर बच्चों से लेकर विश्वविद्यालयों तक हर जगह यह बाध्यकारी किया गया था कि सबको गाय के बारे में, गाय से मिलने वाले फायदे के बारे में, गोबर के बारे में और भी न जाने क्या-क्या चीजें सबके बारे में परीक्षा देनी थी। तो फिलहाल देश गाय को लेकर अपने ज्ञान को सामने लाने में अभी थोड़ा रुक गया है। हो सकता है जल्द ही यह प्रतियोगिता फिर हो और आपके और हमारे बच्चे अपना ज्ञान इस बारे में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय फलक पर प्रसारित कर पाएं।
तो एक तरफ तो वैज्ञानिक सोच पर दाव लगा हुआ है, इसकी साख, इसके ऊपर हमला चौतरफा है, ऊपर से हमला है, नीचे तक कितना लोग वैज्ञानिक सोच को बचा पाएंगे यह कहना आज की तारीख में बहुत ही मुश्किल है। वहीं दूसरी तरफ देश की राजधानी दिल्ली को जले हुए एक साल पूरे हो गए हैं और हम सब जो इस राजधानी में रहते हैं या इस देश के वासी हैं, हम सबको इस जली हुई दिल्ली की बहुत दर्दनाक तस्वीरें भूले नहीं भुलाती हैं। कपिल मिश्रा कहते हैं कि पिछले साल को उन्होंने जो किया दिल्ली में, अगर उन्हें फिर मौका मिला तो वे फिर करना चाहेंगे। और खुलकर बोलते हैं कि 22 तारीख को जिस तरह की हिंसा, जिस तरह की नफरत, जिस तरह से घरों का जलना जारी हुआ था, वह कड़ी अभी भी जिंदा है। वह हमें और आपको भूलने नहीं देना चाहते कि क्या हुआ था। आपको याद दिला दें कि कपिल मिश्रा के भड़काऊ भाषण के बाद ही दिल्ली में तनाव और दंगे की शुरुआत एक ढंग से हुई थी और तब से लेकर अब तक अलग-अलग रिपोर्टें आ चुकी हैं। बहुत से लोग गिरफ्तार हैं, जेल में बंद हैं, जिनकी रिहाई के लिए, जिनके काम के लिए अलग ढंग का अभियान चल रहा है। उन पर बात न करते हुए मैं बस आपसे यह कहना चाहूंगी कि भाजपा के एक प्रमुख नेता का यह बयान अपने आप में बताता है कि नफरत करने वालों की ताकत और हिम्मत को जो राजनीतिक वरदहस्त मिला हुआ है, जो पॉलिटिकल पैट्रोनेज मिला हुआ है, वह निश्चित तौर पर डराने वाला है। और शायद उनके सामने या उनके तमाम जो समूह हैं उनके सामने इंडिया स्पेंड की यह खबर शेयर करनी चाहिए, उन तक पहुंचाया जाना चाहिए। इंडिया स्पेंड ने एक बहुत अहम रिपोर्ट जारी की है जिससे पता चलता है कि मुंबई दंगों में जो बानवे तिरानवे के समय दंगे हुए थे, मुंबई जली थी, उसके बाद से जो दंगा पीड़ित बच्चे थे, जो बहुत छोटे-छोटे थे, उनकी जिंदगियां किस तरह से तबाह हुई। तमाम लोग उनका बचपन खो गया, तमाम बच्चों की नींदें खो गईं, हौलनाक खौफनाक सपने उनको आते हैं, अभी तक आते हैं इस रिपोर्ट के हिसाब से। कपिल मिश्रा जी और आपकी पूरी टीम क्यों देश को इस तरह के खौफनाक मंजर से झुलसाना चाहते हैं, वह भी तब जब देश लोकतंत्र की बाकी अहम लड़ाइयां लड़ने पर मजबूर हो रहा है। इस समय देश की सबसे बड़ी जो हकीकत है, जो लोकतंत्र पर खतरा है, हमारी आपकी जिंदगियों पे जो हमला है, उसे कैसे आज की महिला पत्रकार दर्ज कर रही है, हिम्मत के साथ सामने ला रही है, इस पर एक अलग ढंग का जमावड़ा, अलग ढंग की चर्चा देश की राजधानी दिल्ली में हुई। मौका था एक ऐसे संपादक को याद करने का जिसने जन पक्षधर पत्रकारिता के लिए, एक निर्भीक पत्रकारिता के लिए अपनी जिंदगी का बहुत लंबा हिस्सा बिताया था। उनका नाम है नीलाभ मिश्र। नीलाभ मिश्र की तीसरी स्मृति दिवस पर आज देश की राजधानी में यह बैठक हुई, जिसमें महिला पत्रकारों ने बढ़ चढ़कर यह बताया कि आज के दौर में सच लिखना, सच बोलना कितना मुश्किल है, लेकिन साथ ही कितना ज़रूरी।
ये जो ज़मीन से जुड़ी सच्चाई की बात हम करते हैं, रिपोर्टर्स के अभाव की हम बात करते हैं, खबर लहरिया अपना बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज करने पर के बावजूद वो रिपोर्टर्स पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। एंड आई थिंक ये बहुत खासियत है खबर लहरिया की। और मैं ये भी कहना चाहूँगी कि हाल ही में सनडांस फिल्म फेस्टिवल, जो एक अंतर्राष्ट्रीय बहुत जाना माना फिल्म फेस्टिवल है, खबर लहरिया पर एक फिल्म राइटिंग विद फायर बनी और पुरस्कृत भी की गई आई थिंक दो दो कैटेगरीज में। सम जर्नलिस्ट, आई थिंक मैंने एक ओम थानवी जी का भी ट्वीट देखा, उन्होंने कहा it is possibly the best journalism film of our times. So I don't know when we will get to see it. Kavita हमें बताएंगी कि हम कब ये खबर लहरिया पर बनी बेहतरीन पत्रकारिता पर एक फिल्म देख पाएंगे। आखिरी में नेहा दीक्षित, हम सब नेहा को जानते हैं, नेहा के काम को सराहते हैं, उनकी रिपोर्टिंग से प्रभावित होते हैं। Neha has been an independent journalist but written for Al Jazeera, Washington Post, Caravan, Wire और कई जगह।
नफरत और मोहब्बत के बीच लड़ाई जारी है। देश को बचाने वालों और देश को खंडित करने वालों के बीच लड़ाई तेज होती जा रही है और इसमें आपको और हमको अपना पक्ष तय करना ही होगा। हमें तय करना पड़ेगा कि हम किस तरफ खड़े हैं, सच के साथ खड़े हैं या सच को मटियामेट करने वाली ताकतों के साथ खड़े हैं। आपसे एक अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए खोज खबर न्यूज़ क्लिक, ताकि सच को जिंदा रखने और बेबाक और निर्भीक ढंग से आप तक पहुंचाने की हमारी लड़ाई जारी रहे। शुक्रिया।